17, 6, what? हम बच्चों के बीचे ऐसे क्यों पर जाते हैं यार? परसंटेज, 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 इसके मार्क्स का माने से आपका कोई लेना देना नहीं है, that's it! हाँजी, तो 12th class के boards के results आ चुके हैं, और कहीं लोगों के अनुसार, बच्चों ने जितनी महनत की थी, उसे साब से उनको उनका result मिल गया है, marks के रूप में, तो गली के जितने भी आवारा अंकल है, उन्होंने अपना network काफी strong कर लिया है, क्योंकि अब महनत करने की बारी उन शुरू कर दिया है, हाँ भई, तेरे कितने आए, तेरे कितने आए, 54% है, यह तो बहुत कम है, admission कहां मिलेगा, कहीं admission नहीं मिलेगा, क्या, 84% आए, इस college में admission मिलना मुश्किल है, वो मलोतरा जी का लड़का, पिछले साल उसका admission वहां नहीं हो पाया था, बिचारे की भी इ मिलेगी, अच्छी नौकरी मिल गई तो अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं मिली, तो कोई bank credit card नहीं देगा, कोई बाप अपनी बेटी का हाथ नहीं देगा, और दुनिया इज़त नहीं देगी, तेरा तो भाई कुछ हो नहीं सकता, तो बताओ बेटा, आगे का क्या plan है, तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और वीडियो में, अब ऐसे घटिया अंकलों से कैसे निप्टा जाए, और अगर आपके नंबर कम आये, तो उसका क्या है आगे solution, जानेंगे हम इस वीडियो के second part में, लेकिन उससे पहले इस वीडियो के first part में, ऐसे ही एक ब पाई बोल रहा है, रागा बोल रहा हूं, अब तो मुझे क्यों बता रहा है, पानी नहीं मार रहा है, तुमारा लेना देना होगा, तो तुमारा लेना देना क्यों है, अगर तुमारे भतीजे के marks कम आए 12 में दो, सुझील जी आपको शर मानी चाहिए, ये मुझे पता चल आपने जान ले रखी है उसको phone करकर और अपने भाई को phone करके, कि इसके marks इतने कम क्यों है, क्या ले रहा है आपका, कितने phone कर चुके है, आपको ये मालूम नहीं है, कि उसके 52 परसंट आए या 52 बार पूछेंगे आपके कितने परसंट आए इसके, उस बच्चे की जान से म आप से कहे कि यतने % मार्क्स आए बच्चों को किय से आपके बच्चे के कितने माक्स आएं कितने बच्चे के बहुत क्म हैं मैं करूं उसको बालबार फोन कि 74% माक्स आएं यह लेक्र सांप करेंगा आगले को अम्स काम आने से आपका कोई लेना देना नहीं है इस सुनील जी माइन बत करिएगा आप यार आप मैनेजर ने एक company में आप मैनेजर ने कंपनी में 17 sixa कितना होता है 17 sixa what 17 sixa होता है हां कितना होता है बता है बात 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 यह ही है कितना होता है 13% of 217 बहुत तीर मारे थे न आपने जब आप बच्चे थे सुनील जी मैं आपके साथ उस बच्चे को डाटूँगा एक काम करिया बस पायतों के और उस थिर्म सुनाईए दरा आवे यह ओमस्रो पताईए क्या होता है ओमस्रो आपको यह भी याद है क्या होता यार यह बहुत महनत कर रहे हैं बच्चे प्लीज इनको सपोर्ट करिये एक भी बच्चे से कहने की जरूरत नहीं है कि तेरे माक्स कम है या तु बरबाद हो गया है माक्स बरबाद नहीं आप जैसे लोग बरबाद कर रहे हैं इसलिए ऐसे लोगों की बातों को आप लोग प्लीज सीरिसली मत लीजए मैं आपको दरसल इनका आज नेचरी बता रहता हूँ, उनका नेचर कैसा होता है देखिए दो तरह के लोग होते हैं, पहले वो होते हैं जो conversation strike करना जाते हैं जैसे आप इन लोगों से टादियों में या फिर गेट तोगेदर में या फिर यूजरी गुमते फिरते मिल जाते हैं और ये conversation strike करने की वज़े से, एक conversation strike करने के पुपस से आपसे सरफ एक इस सवाल पूछते हैं तो बेटा नंबर कैसे आए, हाँ बेटा कैसे रिपोर्ट काट, तो आगे का प्लान है, तो अब future के बारे में आपने क्या सोचा है अच्छा बेटा नंबर कितने आए नंबर, तो अब क्यूंके ये आपसे इनके पास और कोई topic नहीं है तो इसलिए आपसे conversation strike करने के लिए आपसे नंबरों के बार में पूछ लेते हैं example लेते हैं, आपका शायद कभी कोई ऐसा दोस्त होगा जिसे आपने कोई 2-3 और दोस्तों से मिलवाया हो, हो सकता है तो उस situation में जब वो दोस्त आपका, उन 2-3 दोस्तों से मिले तो कई बार आपने realize कि होगा कि वो उसके पास कोई बात करने को नहीं होती तो वो आपका मजाग उड़ाना शुरू कर देता है अरे हार, वो तो ऐसा है, ये तो ऐसा है, हाँ, हाँ, हाँ अब उस बेचारी की गलती नहीं है, वो basically उस circle में conversation strike करना जा रहा है वो उस circle से acceptance चाहता है, और क्योंकि उसके पास कोई बात करने को नहीं है तो उसको ये लगता है कि इस situation में अपने आपको cool बनाने का तरीका है आपकी बेज़ती करना, जो वो ऐसा करता है ये uncle आंटी भी ऐसे ही होते है, इनके पास कोई conversation नहीं है, कोई meaningful बात नहीं होती करने को इसलिए इनका सरफ एक ही question होता है कि आपके number कैसा है, आपके ऐसा perform कर रहे हो, आपकी life कैसी चल रही है तो इस वजए से इनकी कोई गलती नहीं है और आप लोग प्लीज इनकी बातों को भी seriously मर लीज़े बल्कि सबसे best solution का यह है, आपने respectfully ignore कीज़े, respectfully avoid कीज़े दूसरे वो तरह के uncle होते हैं, जो आपका actually खून पीना चाहते हैं और उनका खुराफाती मकसद ही होता है कि आपको परिशान किया जाए, आपके बार-बार number पूछ के यह लोग खुद कुछ नहीं होते, जैसा कि अपने वीडियो में देखा कि उसको बिचारे को पाहितो करस्तियरम नहीं पता था, बिचारे को ओम्सला नहीं पता था तो ऐसे लोग जो है सिरफ अपना धौस जमाते हैं, अपने अपने से छोटों पर उनको यह दिखाते हैं कि देखो भई हम तो आज अच्छी पूजिशन पर हैं और हम तुम से कुछ भी पूछ सकते हैं तो ऐसे लोगों का best solution यह है, एक solution यह है कि जबी भी आपको परिशान करें, आप फोन करें, तो आप इन्हें ignore कीजिए, avoid कीजिए हाँ हाँ अंकल मैं आपसे थोड़ा बाद में बात करता हूँ, वो अम्मी बुला रही है, हाम याद आ गया, hello, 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 अवाज ने आ रही है अंकल, hello, hello समद लो आपको यह सामने से मिल जाए, और आपसे ऐसे कोई अजीब सा सवाल पूछ लें, अचा अंकल मैं बहुत जल्दी में हूँ, मुझे वो, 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 हावर्ड का लेक्चर अटेंड कर रहा है, यह ऐसा क्या कर रहा है, जो मेरा बेटा नहीं कर पा रहा, इसने ऐ अगर पकड़ी भी गए, तो बोल देना, हावर्ड उनिवर्स्टी ने कहीं ओनलाइन कोर्सिस अनाउंस कर रहे हैं, बता देना कि भाई मैं यह ओवरा कोर्स कर रहा था, आपको क्या लगा, आप गंदी अफ्माएं फैला रहे हो मेरे बारे में, तो इनको बड़ी respectfully और प्य प्याद अनाउंस झाल झाल